कल मेरी अपॉइंटमेंट क्या है, कल मैं क्या कर सकता हूँ, परसों मैं क्या कर सकता हूँ, पहले कैलेंडर बनाना, पहले गोल सेट करना, तो ये बहुत जरूरी है। ये कुछ हैबिट है जो हमें अपने अंदर डालनी होती है, लेकिन शुरू में बदलाव करना इंसान का स्वभाव है कि थोड़ा सा थोड़ा सा चैलेंजेस होता है, थोड़ा सा मुश्किल होता है। कुछ लोग बदलाव कर पाते हैं और जो बदलाव करने की हैबिट को डेवलप कर पाते हैं वो बहुत सारे बदलाव अपने अंदर करते हैं और डेली रूटीन के तहत अपने बिजनेस को कई गुना कर जाते हैं। एक हैबिट को चेंज करना भी एक हैबिट है और हैबिट को चेंज ना करना भी एक हैबिट है। तो हमें देखना बहुत जरूरी है कि हमारे अंदर कौन सी हैबिट डेवलप हो रही है। देखिए, डायरेक्ट सेलिंग में अगर हम देखें तो नेटवर्क मार्केटिंग में दो प्लेस होते हैं, दो जगह होती है जहां पे डायरेक्ट सेलर रहना पसंद करता है। सबसे पहले हम ऑन स्टेज, जी हम ऑन स्टेज रहना पसंद करते हैं। हम चाहते हैं कि हमें बहुत सारी सक्सेस मिले जब हम किसी इवेंट में जाते हैं, जब हम किसी बड़े प्रोग्राम में जाते हैं, आरटीपी में जाते हैं, एलडीपी में जाते हैं, तो सामने से जब कोई स्पीकर कहता है कोई बात, हम बहुत इंस्पायर होते हैं। हमें लगता है कि हमें भी वहां स्टेज पे होना चाहिए। और सोचना भी बहुत जरूरी है। जब उस स्टेज पे को अपने आप को आप देखते हैं, आप बहुत मोटिवेटेड हो जाते हैं। आपको लगता है कि अब तो इस बिजनेस के अंदर मुझे बहुत कुछ करना है, अब तो मुझे इस बिजनेस के अंदर आगे बढ़ना है, मुझे भी वो ड्रीम इनकम पानी है, मुझे भी ऐसी वैसी लाइफ स्टाइल को डेवलप करना है जैसे सामने वाला स्पीकर है। जब आप अपने मेंटोर को चुनते हैं तो आप देखते हैं कि कितना इजी तरीके से वो लोगों को मोटिवेट कर पाते हैं। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आपके लाइफ में भी वो समय आए, ऑन स्टेज अगर आप खुद को भी देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप भी अपनी पूरी टीम को मोटिवेट कर पाए, अपनी टीम को एक ऐसा मैसेज दे पाए जिससे उनकी लाइफ चेंज हो, आप भी बड़े बड़े रिकॉग्निशन चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि आप को भी प्लेटिनम से लेके डायमंड से लेके क्राउन लेवल पे आप पहुंचे, तो उसके लिए बहुत जरूरी है इसको विजुलाइज करना। जी अब पहला स्टेप है विजुलाइज करना। एक दिन आपका भी ऐसा आएगा, क्योंकि जिसको आप विजुलाइज कर सकते हैं, जिसको आप देख सकते हैं, बंद आंखों से भी अगर आप अपने मिशन को, अपने गोल को देख सकते हैं, तो इसका मतलब आप पहला स्टेप आप चढ़ चुके हैं, पहले स्टेप पर आप हैं। सेकंड स्टेप बहुत जरूरी है। पहले स्टेप से भी बड़ा स्टेप है सेकंड स्टेप। पहला स्टेप विजुलाइज करना, खुद को विश्वास दिलाना कि हाँ आपके अंदर वो काबिलियत है, आपके जो सपने हैं उनको आपको किसी भी कीमत पे आप पूरा करेंगे। और एक दिन ऐसा आएगा जब उस बड़े स्टेज से आपको भी सम्मान मिल रहा होगा। तो बहुत जरूरी है इसे आप समझे। दूसरा है ऑन फील्ड। <clears throat> यहां तक पहुंचने के लिए यहां से ही होके जाया जाएगा।
स्टेज पे जाने के लिए, ऑन स्टेज होने के लिए ऑन फील्ड में होना बहुत जरूरी है। डेली अपने अंदर बदलाव करना, डेली अपने आप को जवाब देना बहुत जरूरी है। क्या आप रोज उस सपने को पाने के लिए, क्या आप रोज मेहनत करते हैं? जो बेसिक है बिजनेस के, चाहे लिस्ट बनाना है, चाहे प्रोस्पेक्टिंग करना है, चाहे शोध प्लान है, क्या आप डेली करते हैं? ये बहुत जरूरी है अगर आप चाहते हैं कि 2024 आपके सपनों का साल बने, 2024 में आप सब वो चीजें चीजें पाए जो आप चाहते हैं। उसके लिए बहुत जरूरी है अभी से प्रयास करना, उसके लिए बहुत जरूरी है फील्ड में रहना। देखिए दो ही चीजें हैं, जब आपका नेटवर्क बड़ा होता है, जब आपका नेटवर्क बड़ा होगा, जब आपके नेटवर्क में डुप्लीकेशन आएगा, जब आप आपके नेटवर्क में ऐसे लोग होंगे जो one to one plan show कर रहे हैं, जो छोटी छोटी ग्रुप मीटिंग कर रहे हैं, जो खुद के अंदर बदलाव लेके आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपका बिजनेस बहुत बड़ा होगा और आपका बिजनेस सिक्योर होगा। अदरवाइज आप कुछ दिन काम करेंगे, कुछ टीमें आएंगी, आप अगर अगर बदलाव नहीं करेंगे तो वो भी हो सकता है कि वो रेगुलर आपके साथ ना बने रहे। इसलिए बहुत जरूरी है ऑन फील्ड। और जो व्यक्ति खुद के लिए आंसरेबल है, जो खुद को जवाब देता है, जो खुद के सपनों के लिए आंसरेबल है, जो खुद पर विश्वास करता है, वो इस बिजनेस के अंदर बहुत तेजी के साथ ग्रो करता है। और ये जरूरी है कि ऑन फील्ड आप रहें। और आप किसी को भी देख लीजिए, वो लोग टॉप पे रहते हैं जो खूब प्रयास करते हैं, खूब मेहनत करते हैं। एक खिलाड़ी अपना सर्वश्रेष्ठ करता है गेम में, लेकिन वो ट्रेनिंग में बहुत पसीना बहाता है, खूब मेहनत करता है, अपने आप को फिट करता है उसके लिए। किसी भी फील्ड में आप देखिए कि वही लोग टॉप में हैं जो खूब सारी मेहनत करते हैं। लोग सालों से my dear friend मेहनत कर रहे हैं किसी एक बड़े लक्ष्य को पाने के लिए, तो बहुत जरूरी। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आपके मेंटोर हैं, हर दिन ट्रेनिंग्स होती है, मीटिंग्स होती है। जब आप फील्ड में जाते हैं, आप सीखते हैं, आप समझते हैं कैसे बिजनेस को डेवलप किया जाए। तो बहुत जरूरी है इसको आप करें। और खुद को समय देना बहुत जरूरी है खुद की ग्रोथ के लिए। जब आप खुद की ग्रोथ करते हैं, ऐसा जब आपने बिजनेस को ज्वाइन किया है, केवल एक महीना, दो महीने, तीन महीने में मत देखिए कि आप कहाँ पहुंचे। अपने आप को समय दीजिए, अपनी स्किल को डेवलप करने के लिए समय दीजिए, अपने आप को ग्रो करने के लिए समय देना बहुत जरूरी है, क्योंकि अनुभव बहुत जरूरी है। जब आपको असफलताएं मिल रही है, इसका मतलब आप अंदर से मजबूत हो रहे हैं। एकदम फटाफट फटाफट सफलताएं मिलेंगी, एकदम बहुत सारे लोग आपके साथ ज्वाइन करेंगे, अच्छे से बिजनेस डेवलप होगा, लेकिन आप अंदर से इतने मजबूत नहीं होंगे। मैंने बहुत नजदीक से देखा है और मैंने खुद भी महसूस किया है कि जब हमें असफलताएं मिलती हैं तो ये असफलताएं केवल असफलताएं नहीं हैं, बल्कि अंदर से आपको मजबूत करती है। एक ट्रूली इंस्पायरिंग लीडर बनने की तरफ आप अग्रसर रहते हैं। खुद को समय जरूर दीजिए।
और कहते हैं कि पीछे मुड़ मुड़ कर देखने वाले इतिहास नहीं बनाते हैं, तो खुद को समय दीजिए। हमारा जो फ्लिप चार्ट है उसको उसको पढ़िए। वन टू वन प्लान देने के लिए खुद को तैयार कीजिए। छोटी छोटी शुरुआती दौर में आ, जब मैं मुझे बहुत ज़्यादा हेजिटेशन होती थी स्टेज पे आने में, मैं मुझे बहुत डर लगता था कि लोगों को मैं कैसे फेस करूं, चाहे दस लोग थे, बारह लोग थे, मुझे बहुत हेजिटेशन होती थी कि उनको मैं कैसे फेस करूं। मैं खूब सारी तैयारी करता था, लेकिन जब स्टेज में जाता था एकदम से भूल जाता था कि बोलना क्या है। लेकिन मैंने शीशे के आगे बहुत तैयारी करी है। जब आप शीशे के आगे तैयारी करते हैं, खुद को तैयार करते हैं, आपकी कमिटमेंट होनी चाहिए खुद से कि आने वाले समय में आप, अगर आपको लगता है कि आप ऑन स्टेज रहना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि VLCC वेल्थ साइंस में टॉप लीडर्स में आप आए, तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप खुद की तैयारी करें। शीशे के आगे खड़े होकर तैयारी करना बहुत ज्यादा आपको तैयार करेगा पब्लिक स्पीकिंग के लिए। तो ये बहुत जरूरी है, आप अपने हाव भाव को देखेंगे, देख सकते हैं उस समय। तो खुद को ग्रो करने के लिए समय जरूर दीजिए, क्योंकि आ, एक कहा एक कहा कहावत है कि धीरे धीरे रहमना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सो घड़ा ऋतु आए सो फल होए। तो ऋतु के आने का इंतजार करना बहुत जरूरी है, लेकिन उसके साथ साथ पानी देना भी बहुत जरूरी है। ट्रेनिंग्स, मीटिंग्स में जा में जाना बहुत जरूरी है। जब आप ट्रेनिंग्स में जाएंगे, मीटिंग्स में जाएंगे, हर मीटिंग्स, हर ट्रेनिंग से आप कुछ ना कुछ जरूर सीखते हैं। तो बहुत जरूरी है कि खुद को समय जरूर दीजिए खुद की ग्रोथ के लिए। और सात गोल्डन रूल हैं अपनी ग्रोथ के लिए, अपने आप को ग्रो करने के लिए इस बिजनेस में सात गोल्डन रूल है। सबसे पहला पहला है बिजनेस प्लान को शो करना, शो द प्लान. आप बहुत बड़ा बदलाव अपने अंदर कर सकते हैं बशर्ते आप डेली शो द प्लान करें, रोज आप प्लान करें। अगर आपको इस बिजनेस में तीन महीने हो चुके हैं तो आप अगर खुद बिजनेस प्लान नहीं कर रहे हैं, आप अपना अपना प्लान शो खुद नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब आपको बहुत ज्यादा समय लगने वाला बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए। लेकिन एक ना एक दिन तो आपको बिजनेस शो करना ही पड़ेगा। अगर आप बिजनेस प्लान शो नहीं कर रहे हैं तो आप अपने अपनी ग्रोथ को पीछे लेके जा रहे हैं। तो पहला गोल्डन रूल है बिजनेस प्लान को शो करना, कैसा भी आप कीजिए, लेकिन करना एटलीस्ट शुरू कीजिए। आप एक प्लान करेंगे, दो करेंगे, तीन करेंगे, चार करेंगे, हो सकता है रिजल्ट ना आए, लेकिन आप पारंगत होते चले जाएंगे जब आप प्लान शो करना शुरू करेंगे। अभी हमारे पास बिजनेस हेल्थ चार्ट है, फ्लिप चार्ट हमारे पास आ चुका है, बिजनेस इंग्लिश में भी हिंदी में भी, उसको ऑर्डर कीजिए। और आपके पास अगर वो नहीं है तो इसका मतलब आपके पास टूल्स नहीं, तो टूल्स होना बहुत जरूरी है।
जब आप प्लान शो करना शुरू करेंगे तो आप सीख, आप सीखेंगे कैसे ऑब्जेक्शन आते हैं, कैसे उसको हैंडल करना है धीरे धीरे, क्योंकि फील्ड में रह के ही हम चीजों को सीख सकते हैं। तो बिजनेस अपॉर्चुनिटी शेयर जब आप करेंगे तभी लोग हाँ भी बोलेंगे ना भी बोलेंगे। तो पहला पड़ाव ही सक्सेस का है कि शो द प्लान. जितनी जल्दी आप बिजनेस प्लान शो करना शुरू करेंगे उतनी जल्दी आप, आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा, उतनी जल्दी आप अंदर से मजबूत होते चले जाएंगे। तो इंतजार मत कीजिए, अगर आपको दो महीने हो चुके हैं, तीन महीने हो चुके हैं, और अगर आप अपनी अपलाइन के साथ भी बिजनेस प्रेजेंटेशन के लिए जाते हैं तो बिजनेस प्लान आप शो कीजिए। तो बहुत जरूरी है और मैं बहुत विश्वास करता हूं इसमें कि जब आप कमांड अपने हाथ में लेते हैं तो बिजनेस आपके हिसाब से चलता है। अगर आप बिजनेस प्लान शो नहीं कर रहे तो इसका मतलब आपकी कमांड आपके हाथ में नहीं है। सेकंड है, देखो फॉलोअप करना बहुत जरूरी है। फॉलोअप और प्रोस्पेक्टिंग, फॉलोअप करना बहुत जरूरी है। जब आप बिजनेस प्लान शो करते हैं या किसी मीटिंग में अपने प्रोस्पेक्ट को लेके जाते हैं तो फॉलोअप करना बहुत जरूरी है। फॉलोअप का मतलब कि तब तक फॉलोअप करना जब तक आप उनको उस बिजनेस में ना लेके आ जाएं। हो सकता है कि कई बार आपने जो प्रेजेंटेशन शो की है उन्होंने अच्छे से ना समझ पाई हो या आप अच्छे से ना समझा पाए हो। ऐसा कोई व्यक्ति दुनिया में नहीं है जो अच्छी इनकम करना नहीं चाहता, जो अपनी लाइफ में बड़े चेंज लेके नहीं आना चाहता सफलता के लिए। हर एक व्यक्ति है जो बड़े चेंज लेके आना चाहता है, बड़े बदलाव चाहता है, लेकिन कई बार, कई बार ज्यादातर टाइम वो आपको देखकर ज्वाइन करता है। आपकी आंखों में अगर वो विश्वास नजर आ रहा है, आपको देखकर अगर उन, उन, आपके प्रोस्पेक्ट को लगता है कि हाँ ये अपने मिशन की तरफ या अपने गोल की तरफ बहुत अग्रसर हैं, ये किसी भी कीमत पे वहां पे पहुंचना चाहते हैं, तो वो लोग भी आपके साथ आते हैं। कई बार लोग आपको टेस्ट कर रहे होते हैं कि आपके अंदर कितनी क्षमता है असफलता को झेलने की, आपके अंदर कितनी कैपेसिटी है ना को सुनने की। तो फॉलोअप बहुत जरूरी है। सेकंड है फॉलोअप। ऐसा नहीं कि आज प्लान शो किया, अभी प्लान शो किया, अभी ज्वाइन किया तो ठीक, अदरवाइज नहीं। तो उसको, उनको आप देखो, फॉलोअप कब तक हमें करना है। फॉलोअप हमें तब तक करना होता है जब तक वो आपके बिजनेस में ना आ जाए। शो द प्लान और फॉलोअप, ये दो गोल्डन रूल है जो आपकी स्किल को बहुत डेवलप करेंगे। फॉलोअप में ऑब्जेक्शन आते हैं, जब आप ऑब्जेक्शन को हैंडल करते हैं आपकी कैपेसिटी बढ़ती है, आप सीखते हैं। और हमारे यहाँ ट्रेनिंग्स होती है फॉलोअप पे, प्रोस्पेक्टिंग पे, शो द प्लान पे, क्लोजिंग पे, इन्विटेशन पे। सेकंड, आप किसी भी लेवल पे आप हो, प्रोस्पेक्टिंग मत रोकिए। प्रोस्पेक्टिंग का मतलब है कि हर दिन आप अपनी लिस्ट में कुछ नए लोगों को शामिल कर रहे हैं। जैसे आप सेकंड पिक्चर में देख पा रहे हैं, आप किसी भी लेवल पे हैं, लेकिन आप प्रोस्पेक्टिंग को सर्च करने में ही, प्रोस्पेक्टिंग बहुत जरूरी है, नए लोगों को अपनी लिस्ट में शामिल करना। अगर आप नए लोगों को लोगों को लिस्ट में शामिल नहीं करेंगे तो आप किसको प्लान करेंगे, आप किसका फॉलोअप करेंगे? तो हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपके रिक्रूटमेंट कम हो रही है, आप आपके पास ऐसे लोग, आपको पता नहीं कि कल कहाँ जाना है, किसको प्लान शो करना है, इसका मतलब प्रोस्पेक्टिंग आपकी कम हो रही है, आपकी लिस्ट में लोग कम है। तो तो प्रोस्पेक्टिंग बहुत जरूरी है, फॉलोअप बहुत जरूरी है और शो the plan बहुत जरूरी है। थर्ड है, देखिए बेसिक चीजें हैं, आपने कई बार ये आप, कई बार ये बेसिक चीजें सुनी होंगी आपने। ये बहुत जरूरी है कि अटेंड ऑल इवेंट्स, हर इवेंट हर मीटिंग अटेंड करनी बहुत जरूरी है। अगर आप मीटिंग अटेंड करते हैं, ट्रेनिंग अटेंड करते हैं, अगर आप प्रोडक्ट ट्रेनिंग अटेंड कर रहे हैं, अगर इवेंट्स अटेंड कर रहे हैं, आरटीपी अटेंड कर रहे हैं, तो क्या किसमें बदलाव आएगा? कई बार हो सकता है कि मीटिंग एक जैसी हो, हॉल एक जैसा होगा, स्पीकर हो सकता है कि जिसने पिछली बार आ, मीटिंग की है वो सेम हो, लेकिन बदलाव एक जगह आता है आपके अंदर। हर मीटिंग हर ट्रेनिंग में, हर मीटिंग हर ट्रेनिंग में बदलाव आता है आपके अंदर। जब आप मीटिंग अटेंड करते हैं, सबसे पहले आ, एक थॉट प्रोसेस जरूर बनाइए, जो मैं आ, विश्वास करता हूं और निश्चित रूप से आपको भी आ, मैं अक्सर कहता हूं कि ट्रूली इंस्पायरिंग लीडर की तरफ अगर आप अग्रसर हैं तो ये बहुत जरूरी है कि पहले आप मीटिंग में जा रहे हो सीखने के लिए, पहले आप इवेंट अटेंड कर रहे हो सीखने के लिए, सीखने के लिए बिजनेस को। सेकंड, आपको फोकस होना चाहिए कि अब आप सीखने के बाद जब आप रेगुलर मीटिंग में जा रहे हो, रेगुलर ट्रेनिंग में जा रहे हो, आप नोट्स बनाते हो, उस नोट्स को आप पढ़ते हो घर पे, आप शीशे के आगे तैयारी करते हो और आपका टारगेट है कि अब आप स्टेज से वो मीटिंग करनी शुरू करें। आप करना शुरू कर रहे हैं, then उसके बाद आपकी जो टीम है वो सीख रही है, वो समझ रही है, फिर वो करना शुरू करेंगे। इस तरीके से जब प्रोसेस आपकी टीम में चलता जाएगा और एक दिन ऐसा आएगा जब आपकी अपनी खुद की मीटिंग हो रही होगी, जहां पे आपके टीम के लोग होस्ट कर रहे होंगे, आपकी टीम के लोग बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग कर रहे होंगे, आपकी टीम के लोग क्लोजिंग कर रहे होंगे। तो उस, उस चीज को फोकस करके हर मीटिंग्स हर ट्रेनिंग्स अटेंड कीजिए। जब आप इस फोकस के साथ मीटिंग्स और ट्रेनिंग्स अटेंड करते हैं, आप जूम मीटिंग अटेंड करते हैं, तो आपको पता होता है कि आपको मीटिंग और ट्रेनिंग के अंदर क्या सीखना है। जब होस्टिंग की बारी आती है, किसी को कहा जाता है कि सो एंड सो स्पीकर को होस्ट करना है, और आपके मन में भी ये एक दिन मैं भी जाके होस्ट करूंगा, तो आप उस होस्ट से सीखते हैं कि ये कैसे होस्ट कर रहा है, कैसे एनर्जी पूरे हॉल के अंदर लेके आ रहा है।
और जो लोग, जिन लोग, जो लोग स्टेज पे नहीं आना चाहते, जिन लोगों को, जो लोग चाहते हैं कि हमेशा वो भीड़ का हिस्सा रहें, तो वो इतने फोकस होके उस स्पीकर की बात को नहीं सुनते हैं। तो आपको ये सुनिश्चित करना है कि जब भी इवेंट्स होते हैं तो आप किस चीज को फोकस करते हैं। ये इवेंट हमेशा हमारा खुद का इवेंट होता है, चाहे आप इस बिजनेस में सीनियर एसोसिएट हैं, चाहे आप गोल्ड हैं, लेकिन आपकी सोच है कि एक दिन ऐसा आएगा कि मैं अपनी टीम की मीटिंग, मैं अपने पूरी टीम की मीटिंग को कर रहा हूं। आपकी टीम के लोग इंडिपेंडेंट होके प्रोग्राम कर रहे होंगे। तो उस फोकस के साथ अगर आप करते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप सक्सेस होंगे। और देखिए आज कितना अच्छा अच्छा है, आप किसी भी शहर से आप हैं, किसी भी स्टेट से आप हैं, हम हर, हर सुबह हम सब मिलते हैं, हर शाम हम सब मिलते हैं, कुछ ना कुछ सीखते हैं। और ये बहुत जरूरी है। जूम एक ऐसा माध्यम है जहां पर आप हर एक स्टेट के अंदर अपनी टीम को सिखा सकते हैं। ऑफलाइन मीटिंग भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अपने शहर में ऑफलाइन मीटिंग करना शुरू कीजिए। आज से कुछ साल पहला जब महावीर जी ने और मैंने बिजनेस को शुरू किया था, तो हम लोग जैसे ऋषिकेश से हैं, ऋषिकेश में उस समय हम लोगों ने स्टार्ट किया था, कोई मीटिंग्स नहीं थी, ट्रेनिंग्स नहीं थी। हम लोग दिल्ली ऑफलाइन मीटिंग ट्रेनिंग के लिए वहां पे जाते थे। जूम का भी उस, उस समय ऐसा कोई सिस्टम नहीं था। तो हमने डिसाइड किया कि हम खुद करके यहाँ पे मीटिंग्स करना शुरू करेंगे। हर थर्सडे को हम मीटिंग करते थे, कभी दस लोग होते थे, कभी पंद्रह लोग होते थे। हमें भी डर लगता था कि कैसे आ, कैसे मीटिंग करें, कैसे प्रोडक्ट के बारे में बताएं, कैसे बिजनेस के बारे में बताएं। लेकिन धीरे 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 करते करते हमने चालीस लोगों लोगों तक हम पहुंचे। हर सप्ताह हमने टारगेट किया कि हर सप्ताह चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, हम हर सप्ताह मीटिंग करेंगे। एक कमिटमेंट एक लीडर अपने आप से करता है कि कुछ भी हो जाए मैं हर सप्ताह इस डेट में मीटिंग करूंगा, और उसके लिए तैयारी करना, उसके लिए कॉलिंग करना, टीम को जितने लोगों से हम मिलते थे सबको बताते वहां पे मीटिंग है, वहां पे मीटिंग है, बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग है। हर सप्ताह हमने वीकली मीटिंग करनी शुरू करी, बहुत सक्सेसफुल रही। उसके बाद हमने डिसाइड किया कि हम अब एलडीपी करेंगे, leadership development programme full day का। फिर हमने एक फुल डे का लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम किया। देखिए चीजें बदलती है एक लीडर के की सोच से। जब आपके पास बड़ा मिशन होता है, जब आप बड़े गोल के लिए काम करते हैं, जब सही में आप चाहते हैं कि जिन लोगों का बिजनेस में लेके आए उनकी ग्रोथ हो, तो आप अपने अंदर बदलाव लेकर आते हैं। अदरवाइज अगर आप अपने अंदर बदलाव नहीं लेके आएंगे तो आपकी टीम भी वही फॉलो करेगी जो आप कर रहे हैं। आज मैं जैसे देख रहा हूं कि बहुत सारे शहरों में लोग इंडिपेंडेंट होकर बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग करते हैं।
एलडीपी कर रहे हैं, फिर हमने आरटीपी करनी शुरू करी। देखो बदलाव धीरे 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 होता है, पर आज टीम में ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो बहुत जरूरी है कि आप अपने अंदर ये बदलाव लेके आए अगर आप चाहते हैं इस बिजनेस में क्राउन जाना। तो भीड़ का हिस्सा नहीं बनना है आपको, एवरीबडी में नहीं बल्कि समबडी में आना है। समबडी में आने का तरीका ही ये है, बेसिक को जानना और बेसिक को अप्लाई करना बहुत जरूरी है। अगर आप इस बिजनेस में मान लिया जाए आप डायमंड बन जाते हैं, लेकिन, लेकिन आप ना तो बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग, पहले तो आप डायमंड बनेंगे ही नहीं अगर आप बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग नहीं करते हैं, अगर आप फॉलो अप नहीं कर रहे हैं। लेकिन सपोज आप किसी लेवल पे पहुंच गए, लेकिन आप भीड़ को फेस नहीं कर पा रहे हैं, आप क्राउड के आगे नहीं बोल पा रहे हैं, अपनी बात दमदार तरीके से नहीं कह पा रहे हैं, तो आपकी टीम भी वैसा ही करेगी। आप एक ट्रूली एक, एक स्ट्रांग लीडर कैसे बनेंगे? उसकी शुरुआत होती है शुरू से ही करना। आज से ही आप मान के चले कि आप इस बिजनेस में क्राउन हैं, अपने आप को बता, क्योंकि क्राउन तो देखो आपने बनना ही बनना है अगर आप विश्वास करते हैं अपने आप पे। आज से ही मान, मान के चले एक क्राउन कैसे बोलता है, एक डायमंड कैसे बोलता है, एक diamond business opportunity meeting share करेगा तो कैसे करेगा, वो क्या-क्या स्किल उसके अंदर होगी। अगर आप आज से ही मान के चलेंगे और उन पे काम करना शुरू करेंगे तो लेवल तो आपका आना ही आना है। अंदर से बनना बहुत जरूरी है। जो आप बनना, जो हाँ आप पहुंचना चाहते हैं वो अंदर से बनना बहुत जरूरी है। और सेल्फ रिक्रूटमेंट चौथा स्टेप है my dear friends, self recruitment. इस बिजनेस में दो तरह के लोग होते हैं, एक है जो रिक्रूटमेंट कर रहे हैं लगातार, एक वो है जो ज्यादा रिक्रूटमेंट नहीं कर पा रहे हैं। जो लोग उनकी टीम में आए हैं उनके, उनको ही वो आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन कई बार उनकी प्रायोरिटी है, कई बार नहीं है। लोग बिजी भी है, कई लोग बिजी भी हो जाते हैं जेन्युइन रीजन के कारण। लेकिन अगर आप रिक्रूटमेंट लगातार कर रहे हैं तो आपके बिजनेस की कमांड आपके हाथ में रहेगी। अगर आपकी टीम में बहुत सारे लोग हैं, अगर आप रिक्रूटमेंट लगातार, अगर आप देखिए इस बिजनेस में वही होता है जो आप करते हैं, आपकी टीम भी वही करती है, लेकिन जो आप कहते हैं वो आपकी टीम नहीं करती है। अभी हर महीने रिक्रूटमेंट को फोकस करना बहुत जरूरी है। देखो रिक्रूटमेंट कब आएगी, हर चीजें देखो कड़ी जुड़ी हुई है, हर चीज की कड़ियां जुड़ी हुई हैं। पहले आप प्रोस्पेक्टिंग करते हैं, शो the plan करते हैं, फॉलोअप करते हैं, रिक्रूटमेंट आएगा। आप प्रोस्पेक्टिंग नहीं करेंगे तो लोग आपके पास नहीं, लोग ही नहीं है आपके पास। आप किसको प्लान शो करेंगे, आप किसका फॉलोअप करेंगे?
और किसको रिक्रूट करेंगे। तो प्रोस्पेक्टिंग बहुत जरूरी है। सबसे पहले प्रोस्पेक्टिंग, हर दिन चाहे आप किसी भी जगह जा रहे हैं, हर समय आपके माइंड में होना चाहिए किसको प्रोस्पेक्ट बनाया जाए, लोगों के नाम को शामिल करना शुरू कीजिए। तो रिक्रूटमेंट बहुत जरूरी है, हर महीने रिक्रूटमेंट। अपने नेटवर्क को बढ़ाना बहुत जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आप ही के शहर में आपका बिजनेस रहे तो केवल अपने शहर के लोगों को ज्वाइन करवाइए। अगर आप चाहते हैं अदर स्टेट में, पूरे भारत में एक दिन ऐसा आएगा कि आपका नेटवर्क होगा अलग अलग जगह, तो हर तो रिक्रूटमेंट बढ़ा बढ़ाना शुरू कर दीजिए। और इस समय आप जानते हैं कि रिक्रूटमेंट पे भी कंपनी ने एक बहुत शानदार ऑफर दिया है। सीलिंग बैग आपको मिल रहा है केवल और केवल दो रिक्रूटमेंट पे ही। तो मैं देखना चाहूंगा आप में से कितने हमारे ऐसे लीडर हैं जिन्होंने दो अपनी अपनी आ, कम से कम ये क्राइटेरिया क्वालिफाई कर लिया है, सीलिंग बैग क्वालिफाई कर लिया है। भाई मैंने तो कर लिया है, आप में से हैं जिन्होंने जिन्होंने कर लिया है। देखिए करना बहुत जरूरी है। आ, निर्मला जी ने कर लिया है, सुनीता चौधरी जी ने हैंड रेज आया तो कर लिया है, एंड ये बहुत जरूरी है जिन्होंने किया है, एंड बहुत सारे लोगों ने किया है। खूबसूरत बैग है और इतना शानदार बैग है जिसके अंदर आप फ्लिप चार्ट रख सकते हैं, एक डायरी रख सकते हैं, कैटलॉग रख सकते हैं। बहुत सुंदर बैग है। उस बैग के साथ जिसमें VLCC well science लिखा हुआ है, इस बैग के साथ जब आप, आप बिजनेस प्लान शो करने जाएंगे तो उस देखिए आपकी आ, आप आपको आपके पास टूल्स आ जाएगा। और दो रिक्रूटमेंट केवल नॉमिनल अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, मैं तो कहता हूं दस का दम, दस ज्वाइनिंग करानी बहुत जरूरी है हर महीने। दीपिका जी ने ये कर लिया है, डॉक्टर आर के शाक्य जी ने कर लिया है, ग्रेट। सो ये बहुत जरूरी है कि अपने दस का दम, जी हाँ, हर महीने दस ज्वाइनिंग, अगर आप छह महीने भी ये काम करते हैं my dear friend, आपका बिजनेस इतनी तेजी के साथ ग्रो हो जाएगा और इतनी बड़ी इनकम आनी आपको शुरू हो जाएगी जो आपने सोची भी नहीं है। इतने सारे लोग आपकी टीम में आ जाएंगे। आपका बिजनेस की ग्रोथ, आप, आपने, आप जो हर महीने अगर अपना बिजनेस हेल्थ चार्ट बनाते हैं तो पिछले तीन महीने का बिजनेस हेल्थ चार्ट और आने वाले तीन महीने के बिजनेस हेल्थ चार्ट में बहुत बड़ा अंतर आपको दिखेगा। तो बहुत जरूरी है रिक्रूटमेंट करना। और अगर आप रिक्रूटमेंट नहीं कर रहे हैं तो यानी कि अपने नेटवर्क को आप नहीं बढ़ा रहे हैं। अगर आप रिक्रूटमेंट नहीं करेंगे तो आपकी टीम भी रिक्रूटमेंट नहीं करेगी। आपने जो लोग ज्वाइन करवाए हैं आप उनके भरोसे हैं, और लेकिन आपकी टीम ने जो ज्वाइन करवाया वो उनके भरोसे हैं। बिजनेस की कमांड हमें अपने हाथ में रखनी है। किसके हाथ में रखनी है? अपने हाथ में रखनी है। अगर आप बिजनेस की कमांड आप अपने हाथ में रखेंगे तो आप चूज कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस होगी कि आपको किसके साथ काम करना है। अगर आपकी टीम में लोग बहुत कम हैं, आप हर महीने रिक्रूटमेंट नहीं कर रहे हैं, तो बिजनेस की कमांड आपके हाथ में नहीं है। आपकी आप चॉइस नहीं कर पाएंगे कि आपको किन के साथ काम करना है। तो बहुत जरूरी है रिक्रूटमेंट करना। पहली चीज जो मैंने आपके साथ शेयर करी, daily plan, show the plan, plan show करने में पारंगत बनना है। ये कमिटमेंट खुद से कर लीजिए कि कुछ भी हो जाए बिजनेस प्लान शो करने मुझे पारंगत बनना है। और जब आप वन टू वन प्लान करने में पारंगत बनेंगे तो आने वाले समय में अगर आपके शहर में बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग के लिए आपकी अपलाइन आएगी और आप सक्षम होंगे तो आपको मौका मिलेगा, तभी तो वो आप पे विश्वास कर पाएंगे। आप घर पे तैयारी कर रहे हैं, शीशे के आगे तैयारी कर रहे हैं, आप प्रोस्पेक्टिंग कर रहे हैं, आप रोज नए लोगों को टीम में लेके अपनी लिस्ट में शामिल कर रहे हैं, फॉलोअप कर रहे हैं। रिक्रूटमेंट बहुत जरूरी है my dear friend. Recruitment सबसे बड़ा बिजनेस को डेवलप करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप रिक्रूटमेंट रेगुलर अपना करते रहें और सेल्फ डेवलपमेंट बहुत जरूरी है। टाइटल तो मिल ही जाएगा, लेकिन अंदर से वो टाइटल को फील करना, अंदर से अपने आप को as a as a platinum की जो काबिलियत है उसको उसको अपने आप को तैयार करना, अंदर से, अंदर से एमराल्ड बनना, टाइटल से नहीं, अंदर से, अंदर से रूबी बनना, अंदर से डायमंड बनना, अंदर से प्रेसिडेंट डायमंड बनना। तो ये बहुत जरूरी है कि अपनी स्किल को बढ़ाना, और अपनी स्किल को बढ़ाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी खुद की होती है। आप अपने अंदर कितना बड़ा बदलाव कर सकते हैं, बदलाव कैसे कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे तरीके हैं बिजनेस अपने अंदर बदलाव करने के। और हमने और अगर आप बदलाव करेंगे तो लोग आपके साथ ज्वाइन करने के लिए इंटरेस्टेड होंगे, लोग आपके साथ काम करना चाहेंगे। क्योंकि जब आप अपनी स्किल को बढ़ाते हैं, जब आप अपनी आ, आ, काबिलियत को बढ़ाते हैं, तो लोगों को विश्वास होता है आपकी लीडरशिप पर। लोगों को विश्वास होता है कि वो आपके साथ ज्वाइन करेंगे तो वो सही हाथों में है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होती है। फिर जब आप बुक्स पढ़ते हैं, बुक्स जरूर पढ़िए, और किताबें सबसे अच्छा तरीका है हमें हमारी स्किल को डेवलप करने के लिए, सेल्फ डेवलपमेंट के लिए। एमएलएम की जानकारी बहुत जरूरी है, डायरेक्ट सेलिंग की जानकारी। क्यों डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी बहुत तेजी के साथ ग्रो कर रही है, क्यों सप्लीमेंट की डिमांड इतनी बड़ी बढ़ रही है। सेल्फ स्टडी कीजिए, ईएसबीआई क्या होता है ये जानिए। केवल बिजनेस प्लान जब आप शो करते हैं केवल उस समय ईएसबीआई नहीं, बल्कि उसके अलावा अलावा रिसर्च कीजिए ईएसबीआई के ऊपर, प्रोडक्ट के ऊपर। प्रोडक्ट नॉलेज बहुत जरूरी है, बिजनेस प्लान की नॉलेज बहुत जरूरी है। कैसे फ्रीडम बोनस आता है, कैसे इंस्टेंट बोनस आता है, कैसे आपको पावर बोनस आता है, क्या क्राइटेरिया है। जब आप बारीकी के साथ इनकी नॉलेज लेते हैं तो आप अपना सेल्फ डेवलपमेंट कर रहे हैं। देखिए, एक टीम किस पे विश्वास करती है, लोग किस पे विश्वास करते हैं, जिसको देख कर लगता है कि सही में ये जो शख्स है, ये जो लीडर है, बहुत ज्यादा फोकस है बिजनेस के लिए, इनके साथ रह के हम अपनी लाइफ में चेंज कर सकते हैं। एक शानदार एटमॉस्फेयर में एक कमजोर आदमी बहुत बड़ा परफॉर्म कर जाता है, लेकिन एक स्ट्रांग व्यक्ति भी अगर आपका एटमॉस्फेयर अच्छा नहीं है, अगर आप वीकली मीटिंग नहीं कर रहे हैं, अगर आप ट्रेनिंग्स नहीं कर रहे हैं, अगर आप लगातार अपने टीम से कम्युनिकेशन में नहीं है, कनेक्ट नहीं है, तो लोग, लोगों का फोकस चेंज हो जाएगा, डिफोकस लोग होते हैं। तो फोकस अगर बना के रखना तो इन चीजों पे काम करना बहुत जरूरी है। एंड हर व्यक्ति का एक मोमेंटम होता है, हर कंपनी का एक मोमेंटम होता है, हर टीम का एक मोमेंटम होता है, हर व्यक्ति का मोमेंटम है, हर लीडर का मोमेंटम है। आप कैसा मोमेंटम अपनी, अपनी टीम में बिल्ड कर रहे हैं? अगर आपकी टीम में पांच लोग हैं, दस लोग हैं, पंद्रह लोग हैं, तो ये सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी कि मैं कैसा मोमेंटम बिल्ड कर रहा हूं। ये मोमेंटम आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं? देखो, मोमेंटम वही क्रिएट कर सकता है जिसको ये लगता है कि मुझे मेरा, जिसको उसके गोल्स, उसके विजन, उसका मिशन नजर आता है, वो एक पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट करता है। और जब आप पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट करते हैं तो बदलाव कितनी तेजी के साथ देखिए आपकी टीम के अंदर होता है। अगर आप एक्साइटेड हैं तो आपकी टीम के लोग भी एक्साइटेड होंगे। लेकिन शुरू में जैसे आप फर्स्ट स्टेप में देख रहे हैं इस पिक्चर में कि आप एक्साइटेड हैं बिजनेस को लेके, आप एक्साइटेड हैं अपनी अपॉर्चुनिटी को लेके, लेकिन लोग आपको उस समय देख रहे हैं आप कितने एक्साइटेड, आप कितने समय तक एक्साइटेड रहेंगे। बहुत सारे लोग एक्साइटेड रहते हैं जब उनको रिजल्ट्स मिलते हैं, जब उनके साथ रिक्रूटमेंट बढ़ती है, जब उनका पे, उनकी इनकम आती है, जब उनके प्रोडक्ट, अ, रिटेल होते हैं। लेकिन जब आप, जब विपरीत परिस्थितियां हैं तो आप कितने एक्साइटेड हैं, वो आपका, वो आपकी परीक्षा होती है जो ऊपर वाला लेता है। जब आप थोड़ा सा एक्साइटेड हैं, कुछ लोगों को साथ लेके चलिए। मीटिंग्स में आप जा रहे हैं, अपने साथ लोगों को लेके चलिए। अगर आपके पास बाइक है तो एक व्यक्ति आपके साथ पीछे बैठा होना चाहिए। अगर आपके पास कार है तो आपके साथ कुछ लोग होने चाहिए। जब आप किसी सेम-, सेमिनार में जा रहे हैं, किसी मीटिंग में जा रहे हैं, नए लोगों को लेके जाइए। एक मोमेंटम आप क्रिएट करते हैं। दो लोगों में अपना वो एनर्जी आपने ट्रांसफर करी, उसके बाद दस लोग होते हैं, बीस लोग होते हैं, और पूरा, पूरी टीम के अंदर वो एनर्जी आप, आपकी मिलती है।
और आप ये कर सकते हैं। और ये दोनों फेज में होती है। अगर आप पॉजिटिव हैं, अगर आप एक्साइटेड हैं अपनी अपॉर्चुनिटी को लेके, आप रेगुलर काम करते हैं, आप सिस्टम को फॉलो करते हैं, तो आपकी टीम में वही लाइट्स, वही एनर्जी फ्लो होगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड नहीं हैं अपनी अपॉर्चुनिटी को लेके, दिल और दिमाग आपकी अलग-अलग बातें अगर करती हैं, अलग-अलग बातों का मतलब क्या हुआ? अलग-अलग बातों का मतलब है अगर आपका दिल कहता है कि नहीं आपको बहुत सक्सेस लेनी है, लेकिन आपका दिमाग कहता है कि नहीं यार, जो पास्ट के एक्सपीरियंस, पास्ट के रिजल्ट्स लेके अगर आप साथ चलेंगे तो दिल और दिमाग एक साथ काम नहीं कर रहे हैं। अगर दिल और दिमाग एक साथ फोकस नहीं है तो आपकी टीम के अंदर भी वो फोकस नहीं आएगा। आप चाहते तो हैं कि आपको बड़ी सक्सेस चाहिए, लेकिन आप फील्ड में निकल नहीं रहे हैं। आप फील्ड में निकल भी रहे हैं, लेकिन आपकी अंतरात्मा की आवाज जो होती है ना, इनर वॉइस जिसे कहते हैं, आपको विश्वास नहीं है कि आप इस बिजनेस में डायमंड जाएंगे। अगर आपको विश्वास ही नहीं कि आप इस बिजनेस में एक लाख रुपए, दो लाख रुपए अर्न करेंगे, अगर आपको विश्वास ही नहीं है अपनी अपॉर्चुनिटी पे, तो आप ऐसी एनर्जी फ्लो कर रहे हैं अपने आसपास, तो उसी तरह की एनर्जी, उसी तरह का की लाइट्स आपकी टीम में जानी शुरू हो जाएगी और आपकी पूरी टीम की स्थिति ऐसी हो जाएगी। आपने देखा होगा कई बार कि जब आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड नहीं होते हैं, आप अपनी टीम से कम बात करते हैं। आप, आप जब बहुत ज्यादा एक्साइटेड नहीं है और आप थोड़ा सा, थोड़ा सा किसी कारण से, देखिए हम सब, हम सब इंसान हैं और हम सब की लाइफ में अच्छा खराब समय हमेशा रहता है। क्योंकि इस बिजनेस में आने से पहले मेरे साथ बहुत होता था, कभी मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाता था, कभी बहुत ज्यादा निराश हो जाता था, कभी रिजल्ट नहीं मिलते थे बहुत ज्यादा निराश हो जाता था। मुझे पता नहीं था कि विपरीत परिस्थिति में भी कैसे खुद को संभाल कर रखना है। तो जब आप नेगेटिव होते हैं तो आपके आसपास के लोग भी थोड़ा सा नेगेटिव होने शुरू हो जाते हैं, किसी कारण निराश होने शुरू हो जाते हैं, और निराश और निराश, पूरी टीम निराश होनी शुरू हो जाती है। हमेशा ध्यान रखिए my friend कि रिजल्ट्स, सफलता, मोमेंटम, ये क्रिएट आपके हाथ में है, एक एक लीडर के हाथ में है। पेशेंस बहुत जरूरी है, धैर्य रखना बहुत जरूरी है। अगर आपको विश्वास है कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, आप सही कंपनी के साथ हैं, आप सही प्रोडक्ट के साथ हैं, सही तरीके से आप काम कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलनी ही मिलनी है, आज नहीं तो कल। हो सकता है कि थोड़ा सा समय ले, किसी को जल्दी मिले, किसी को थोड़ा लेट। लेकिन अगर आप हताश हो जाते हैं, लेकिन आपकी कैपेसिटी ज्यादा सफलता को झेलने की नहीं है, तो आप बहुत बड़ी सफलता का स्वाद नहीं ले पाएंगे। तो अपना मोमेंटम सिक्स स्टेप में मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको ऐस, ऐसे इनर वाइज ऐसे ऐसा आपको आ, हमेशा बने रहना कि एक आ, विपरीत परिस्थिति में भी खुद को संभाल कर एनर्जी से भरपूर पॉजिटिव सोचना। जब सब कुछ सपोज आपके हिसाब से खराब चल रहा उस समय भी कैसे अपने आप को पॉजिटिव रखें, ये एक महान लीडर लीडर की आ, की खास बात होती है। लेकिन हम सब आम इंसान हैं, हमें ये हैबिट डेवलप करनी पड़ती है। सबसे पहले खुद को समझाना पड़ता है कि जब विपरीत परिस्थिति है तो उस समय मुझे खुद को संभाल के रखना है। जब आप ये करना शुरू करेंगे, जब आप ये हैबिट को डेवलप करना शुरू करेंगे, जब आपके ऑटो मोड पे आप आ जाएंगे, तो आपकी टीम के अंदर भी ऐसा बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे लोग इसको फोकस करना शुरू करेंगे और आपकी टीम बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगी। कितनी भी बड़ी असफलता आए, आपकी टीम हमेशा तैयार रहेगी, क्योंकि उन्हें दिख रहा है कि मेरा जो लीडर है वो हमेशा तैयार है, वो सिस्टम को फॉलो करता है। तो बहुत जरूरी है। और एक बड़ी बड़ी टीमें खराब हो सकती है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो किल जो आपके बिजनेस में हो सकता है। देखो एक ईगो हमें, देखो स्वाभिमान अलग चीज है, ईगो एक अलग चीज है, लेकिन कई बार हमें पता नहीं लग पाता है कि हमारे अंदर कब ईगो आ गई। अगर कोई निराश है, किसी के साथ दिक्कत है, उसके साथ बैठिए, बात करिए। ऐसा ना हो कि उसे लगे कि जब, क्योंकि देखो आप एक अलग थॉट प्रोसेस सोच रहे हैं, लेकिन जिसका बिजनेस नहीं चल रहा है, जो किसी कारण से आपकी टीम में निराश है, वो यहां से सोच रहा है, आपके और उसके थॉट प्रोसेस में बहुत बड़ा अंतर है। तो जब लोग जब लोग निराश होते हैं तो उनको कैसे पॉजिटिव किया जाए, उनके साथ कैसे बात की जाए, ये बहुत जरूरी है। ईगो आपके बिजनेस को किल कर सकती है। आप इससे पहले कि आपके बिजनेस को किल करे, ईगो को ही किल कर दीजिए, बहुत जरूरी है। एंड अपने सक्सेस को, अपने सपनों को फोकस कीजिए। जब आप बड़े मिशन की तरफ होते तो ये ईगो भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, ये ईगो आपके अंदर कभी आती नहीं है। हम सब लोग बहुत बड़ी सक्सेस की तरफ फोकस हैं। हम सब लोग चाहते हैं, आप चाहते हैं अगर लाइफ में VLCC के अंदर एक बड़ा बड़ी सक्सेस को लेना, तो उस ड्रीम को, उस सपने को फोकस कीजिए, रोज विजुलाइज कीजिए, रोज अपने सपनों से मिलिए, क्योंकि इस बिजनेस में आप वो सब पा सकते हैं जिस जो आप पाना चाहते हैं। 2024 बहुत बड़ा साल हम सब लोग मिलकर बनाएंगे, बहुत सारी सक्सेस हर एक जगह से आएगी। और खुद को तैयार करना my dear friend बहुत जरूरी है, खुद के ऊपर काम करना बहुत जरूरी है। हम बड़ी से बड़ी जंग, बड़ी से बड़ी टीम, बड़े से बड़ा बिजनेस कर सकते हैं, बस सकते हम खुद को तैयार करें। अंदर से हमें बदलाव लेके आना है। तो मुझे मेरे मुझे यही आपसे कहना है कि अंदर से बदलाव जरूर लाइए और बेसिक और बिजनेस बिल्डिंग की जो बेसिक्स है मैं लगातार आपके साथ शेयर करता रहूंगा। और फ्लिप चार्ट जरूर लीजिए बिजनेस को ग्रो करने के लिए। देखो ये बेसिक है और बेसिक करना बहुत जरूरी है। तो मेरी शुभकामनाएं आप सभी के साथ है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने कुछ ऐसी चीजें हैं जो आज, आज जरूर एक या दो चीजें आपने नहीं जानी होगी जिसे आप इंप्लीमेंट करेंगे तो निश्चित रूप से आप भी अपने बिजनेस में एक बहुत बड़ी ग्रोथ लेकर आएंगे।